अगर आपके पास एक आईफोन है और आप अपने आईफोन की डिफ़ॉल्ट रिंगटोन से बोर हो चुके हो तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने आईफोन के अंदर Custom Ringtone कैसे सेट कर सकते हो। इसको सेट करना बहुत ज़्यादा ईजी है। सबसे पहले आपको सफारी के ऊपर आना है और आप कोई भी सॉन्ग डाउनलोड कर लीजिए जिसको आप अपना Custom Ringtone बनाना चाहते हो। सॉन्ग डाउनलोड करने के लिए बस आपको सफारी पर आने के बाद सॉन्ग का नाम लिखना है और उसके बाद आप डाउनलोड लिख दीजिए। आपको काफ़ी सारी वेबसाइट मिल जाएंगी जहाँ से आप सॉन्ग को डाउनलोड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं जवान का एक गाना डाउनलोड करने वाला हूँ जिसका नाम है फर्राटा। तो डाउनलोड करना बहुत ज़्यादा ईजी होता है, आप सॉन्ग को कुछ इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हो। और जब एक बार आपका सॉन्ग डाउनलोड हो जाएगा तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप डाउनलोड वाले टैब को सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपको आपका सॉन्ग देखने के लिए मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अभी ये मेरा सॉन्ग है। यहाँ से अब मुझे करना क्या है कि मुझे इस सॉन्ग को अपनी फाइल्स के अंदर सेव करना है। फाइल्स के अंदर सेव करने के लिए यहाँ पर एक छोटा सा आइकन है, इस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नजर आएगा सेव टू फाइल्स, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए और यहाँ से आप इसे किसी भी फोल्डर के अंदर सेव कर सकते हो। अभी मैं इसको डाउनलोड वाले फोल्डर के अंदर सेव कर देता हूँ। तो यहाँ पर जो मेरा सॉन्ग है वो फाइल्स के अंदर सेव हो चुका है। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको Custom Ringtone कैसे बना सकते हो। और हाँ, Custom Ringtone सेट करने के बाद इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो Custom Ringtone सेट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी जिसका नाम है गैराज बैंड। यहाँ पर इस एप्लीकेशन को मैंने अभी डाउनलोड किया हुआ है। तो डाउनलोड करने के बाद आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको गैराज बैंड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से नजर आएगा। यहाँ पर आपको ट्रैक्स वाले कॉलम में आना है और यहाँ पर आपको ऑडियो रिकॉर्डर को ओपन करना है। तो ऑडियो रिकॉर्डर को आप जैसे ही ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको नर्वस होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, ये बस देखने में कॉम्प्लिकेटेड लगता है पर कॉम्प्लिकेटेड है बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर आपको एक छोटा सा आइकन नज़र आ रहा है, इसको आप डिसेबल कर दीजिए। इसको डिसेबल करने के बाद अब उन लोगों को हमारे सॉन्ग को इसके अंदर इंपोर्ट करना है। सॉन्ग को इंपोर्ट करने के लिए आपको यहाँ पर इसे कुछ इस तरीके से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक लूप नज़र आएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। यहाँ से आप सॉन्ग को इंपोर्ट कर सकते हो। सॉन्ग को इंपोर्ट करने के लिए आपको एक नीचे टैब नज़र आएगा, browse items from the files app, इस पर मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद मैंने डाउनलोड्स के अंदर अपना सॉन्ग सेव किया था, उस सेव किए हुए सॉन्ग को मैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से क्लिक कर लूँगा। क्लिक करने के बाद जो मेरा सॉन्ग है वो यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगा। इंपोर्ट होने के बाद बस मुझे इसे ड्रैग करना है और ड्रैग करने के बाद मैं इसे टाइमलाइन पर कुछ इस तरीके से लगा सकता हूँ। अब मेरा सॉन्ग यहाँ पर आ चुका है। इतना करने के बाद यहाँ पर आपको एक छोटा सा एरो देखने के लिए मिलता है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको माई सॉन्ग्स नज़र आएगा। इस पर आप लोग जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका ये सॉन्ग आ चुका है। यहाँ पर आने के बाद आपको इसे लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप इसे शेयर पर क्लिक कीजिए।
शेयर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नजर आएगा रिंगटोन। आप लोगों को रिंगटोन पर जाना है और रिंगटोन पर जाने के बाद आप यहाँ पर इसको कोई भी नाम दे सकते हो। मैं यहाँ पर सॉन्ग का नाम ही डाल देता हूँ। तो बस इतना सा काम आपको करना है और यहाँ पर आप एक्सपोर्ट पर क्लिक कर दीजिए। एक्सपोर्ट पर क्लिक करने के बाद आपका जो सॉन्ग है वो रिंगटोन के अंदर एक्सपोर्ट हो जाएगा और अब आप इसे as a custom ringtone set कर पाओगे। यहाँ से आप ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद अब बस आपको सेटिंग्स के अंदर आना है। सेटिंग्स के अंदर आने के बाद अब आप अपनी कस्टम रिंगटोन को सेट कर पाओगे। सेट करने के लिए आपको सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद आप लोग आइए साउंड्स एंड हैप्टिक्स के अंदर। इसके अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको रिंगटोन पर आना है और रिंगटोन पर आने के बाद आपको सबसे टॉप पर आपका सॉन्ग नज़र आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर दो सॉन्ग्स हैं। अभी मैंने रिसेंटली फर्राटा यहाँ पर सेव किया है, तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट कर सकता हूँ और जो मेरा सॉन्ग है वो यहाँ पर as a custom ringtone select हो जाएगा। तो कुछ इतने आसान तरीके से आप यहाँ पर अपनी कस्टम रिंगटोन को सेट कर सकते हो। आप जितने चाहो उतने सॉन्ग्स को कुछ इस तरीके से कस्टम रिंगटोन के अंदर बना पाओगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को कर दीजिए लाइक, साथ में हमारे इस यूट्यूब चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे टेकी स्टे कनेक्टेड।